Hello friends, ICAR UG, PG और पीएचडी का जो रिज़ल्ट है score card का वो आने वाला है। अभी तक आपके परसेंटाइल में मार्क्स आए थे, अब आपका एक्चुअल स्कोर आएगा कि आपने कितना स्कोर किया है। आपका छः सौ नंबर का जो पेपर हुआ उस पेपर में आपके जो मार्क्स हैं वो कितने आए हैं वो अब आपको पता चलने वाला है। इतने टाइम तक आपको मार्क्स नहीं पता चले थे, केवल वो परसेंटाइल में स्कोर आया था। तो देखिए रिजल्ट आज नाइट तक आने वाला है। अभी मैं आपको सारी प्रोसेस में बताने वाला हूँ कि रिजल्ट आपको किस तरह से निकालना है। तो देखिए सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है और उस पर डालना है ICAR exam, ठीक है। वो पहले वाली एन टी ICAR वाली साइट नहीं है, ये मैं आपको पहले से क्लियर कर दूँ। इस तरह की साइट आपके सामने आ जाएगी और इस पर आपको क्लिक कर देना है। देखो साइट बहुत बिजी चल रही है, इसमें थोड़ा लेट भी हो सकता है, क्रोम ब्राउज़र पे तो मेरे से ओपन ही नहीं हो रही थी। उसके बाद यहाँ पर देखो आपको एप्लीकेशन लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से एप्लीकेशन लॉगिन आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप एप्लीकेशन लॉगिन करेंगे यहाँ application number, password, security code ये सब आपको देखने को मिलेंगे। अब देखिए इसमें मेन रीज़न ये है कि आपको अपने एप्लीकेशन नंबर पता है, पासवर्ड भी आपको पता है और सिक्योरिटी कोड भी आप यहाँ से डाल देंगे, लेकिन फिर भी ये इनकरेक्ट या इनवैलिड आपको बताएगा। तो इसका रीज़न ये है कि जो ये पासवर्ड है, ये पासवर्ड आपको ICAR जो है, जो आपने अपने पासवर्ड बनाए थे वो केवल एनटीए तक ही सीमित थे। अब ICAR दिल्ली की तरफ से आपको एक मेल आएगा और उस मेल में क्या-क्या लिखा हुआ होगा और उसमें पासवर्ड कौन से वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए एक बार, देखिए लास्ट ईयर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, आराम से देख लीजिए आप लोग, A I triple E U G दो हज़ार इक्कीस login detail for counselling portal and category updation. यानी ये आपके पास जब आपको councelling के लिए जो लास्ट फाइनल score card आता है उसके लिए ICAR दिल्ली ये सब कुछ करवाती है। तो वहाँ से आपको आपके एप्लीकेशन नंबर जो रियल एप्लीकेशन है वही आएंगे, लेकिन पासवर्ड आपको ICAR दिल्ली अपना एक अलग से पासवर्ड बना के भेजेगी कुछ इस तरह के मार्क्स का। और नीचे वो आपको साइट भी देके भेजती है, जो साइट मैंने आपको बताई थी ICAR exam वाली, ये वही साइट है। और इस साइट पे लिखा गया है कि इतनी इतनी डेट के बीच में आप इसको ओपन कर सकते हैं। ये लास्ट ईयर का है, इस बार का रिसेंटली अब आने वाला है। हो सकता है मैं भी दो चार बच्चों को तो अभी ईमेल पे आ भी गया हो। आपका जो ईमेल जो आपने फॉर्म भरते टाइम लगाया था उस ईमेल में आप एक बार जाके ज़रूर चेक करें, ठीक है। और इसमें साफ साफ देखो लिखा हुआ है प्लीज़ चेंज पासवर्ड, यानी आपको अपने पासवर्ड चेंज कर लेने हैं। जो भी आप चाहें, जिस तरह का आप पासवर्ड चाहें उस तरह का आप पासवर्ड बना सकते हैं। ये पासवर्ड आप ना रखें क्योंकि ये पासवर्ड ICAR की तरफ से जनरेट किया गया है। सबके लिए एक नॉर्मल कॉमन पासवर्ड, सब बच्चों के अलग-अलग पासवर्ड होंगे, लेकिन एक नंबर वाले पासवर्ड है तो इसे आप थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स फॉर्म बना लें, ठीक है। लाइक आपका नाम at the rate one two three कुछ ऐसा करके जो भी आपको ठीक लगे। तो इस तरह का आपको एक ईमेल आने वाला है और जो मेल है वो ICAR दिल्ली की तरफ से आएगा और हो सकता है कि कल मॉर्निंग तक या कल इवनिंग तक आपको मेल पक्का आ ही जाए, ठीक है।
तो इसमें जो पासवर्ड है वो आप इस जगह आपको वो पासवर्ड लगा देना है, ठीक है। वो पासवर्ड लगा के जैसे आप लॉगिन करेंगे यहाँ से ये लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद फिर आपको वापस से अपने एप्लीकेशन नंबर डाल के और आपके पास आएगा न्यू पासवर्ड, चेंज पासवर्ड, तो उस पर आपको चेंज पासवर्ड करके और आपको अपना पासवर्ड बना लेना है। और फिर उसके बाद आप उसे चेक करेंगे तो आपका score card आ जाएगा। score card कैसा आएगा ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। जय हिंद।